नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी लोग का। दोस्तों Bihar SI Mains का आप सभी लोग का रेगुलर बेस पे प्रैक्टिस सेट चलाना शुरू हो चुका है। तो आप सभी लोग को टाइमिंग से आपको हर एक वीडियो देखने को मिल रहा है। आपको पता है सुबह आठ बजे आपको वीडियो मिला था जीएस का और बारह बजे आपको मिला था सामान्य हिंदी का। तो अगर आप सभी लोगों ने सामान्य हिंदी का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो अपलोड कर दिया गया है बारह बजे, उसको ज़रूर देखिएगा। आप सिलेबस बाई सिलेबस आपको अगर प्रैक्टिस करने का मिलेगा तो सोचिए कि आपका जो स्कोर है वो डेफिनेटली बढ़ेगा, ठीक है। तो आपको तीन बजे ये अपलोड किया जाएगा आपका रीजनिंग का। तो दस में से कोशिश कीजिएगा कि आप दस में से दस क्वेश्चन सही कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने सब, अगर आप सभी लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। और एक चैनल बनाया गया है सिर्फ आप सभी लोगों के लिए, सूरज ऑफिशियल, उसको आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सूरज ऑफिशियल। इस पे आप सभी लोग को यूट्यूब से रिलेटेड हर एक चीज़ के बारे में बताया जाएगा जिससे आप अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, bell icon दबाएंगे तो आप सभी लोग को नोटिफिकेशन जो है, अभी एक वीडियो डाला गया है जो दो मिनट का है फिलहाल में। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, शेयर करते हैं, तो आपको रेगुलर बेस पे ये वीडियो आना शुरू हो जाएगा। तो चलिए आज का रीजनिंग लगाते हैं। आपका समय स्टार्ट होता है अब। तो दोस्तों आपका यहाँ पे पहला प्रश्न यहाँ से शुरू होता है, ठीक है। अब इसको हम देखेंगे तो सबसे पहले आप सभी लोग प्रश्न को देखिएगा, उसके बाद अब हम यहाँ पे समय को शुरू कर लेते हैं। चलिए समय शुरू होता है। अब आपको 30 सेकंड का समय मिलेगा, आपको ओनली 30 सेकंड में आंसर बताना है कि आप सभी लोग का आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए आंसर करिएगा। 10 में से 10 प्रश्न आपको सही करना है। चलिए आंसर करिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या हो जाएगा? चलिए तो इसका आंसर बताइएगा सभी लोग। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्लियर करते हैं। देखिए पंद्रह के बाद बयालीस, बयालीस के बाद एक सौ आपका तेईस, तेईस के बाद एक तीन सौ छाछठ के बाद आपका क्वेश्चन मार्क किया है। तो देखिए इसको करना क्या है कि पंद्रह, उसके बाद पंद्रह गुणे तीन करेंगे तो आपका पंद्रह तिहाई कितना होता है, पैंतालीस होता है। अब पैंतालीस में जब आप तीन माइनस कर देंगे तीन, तो कितना हो जाएगा आपका दो और एक आप इधर बयालीस, तो बयालीस आपका बचता है, तो बयालीस आपका इधर हो जाएगा, ठीक है। तो बयालीस गुणे तीन, फिर आपको बस इसी तरीके से सीरीज चलेगा। इसमें आपको तीन का गुणा करना है, तीन के बाद अब जितना भी आपका आएगा फिर माइनस आपको तीन कर देना है, ठीक है। तो लास्ट में जब आप तीन सौ तीन सौ छाछठ गुणे तीन माइनस तीन करेंगे ना, तो फिर आपका क्या निकल के आएगा, एक हज़ार पंचानवे निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखते हैं। चलिए समय शुरू होता है अब आपका।
तीस सेकंड मिलेगा, तीस सेकंड में आपको आंसर बताना है। कम से कम आपको दस में से दस क्वेश्चन सही करना है, तभी आपको बहुत ही बेहतर, आपको कम से कम आप मेरिट में आने का पूरा संभावना आपको यही मैथ्स और रीजनिंग बनाएगा। ठीक है, तो कोशिश कीजिए। चलिएगा, समय आपका समाप्त होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन को। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है कि जीरो को, यानी जीरो नहीं ये ओ है, ठीक है, ओ है, ओ को आपको पंद्रह बताया है, तो गॉड को आपको छब्बीस लिखा है, तो ओ डब्ल्यू एल, ठीक है, ओ डब्ल्यू एल को क्या लिखेगा? तो सीधी सी बात है, ओ को जब पंद्रह लिखा है, ठीक है, ओ को क्या लिखा है, पंद्रह लिखा है। अब देखिए बात करेंगे डब्लू का क्या होता है, तो डब्लू का देखा जाए तो तेईस हो जाएगा। अब बात करेंगे यहाँ पे हम आ, किसका, एल, एल आपका बारह हो जाएगा, तो अगर इसको हम प्लस करेंगे तो आपका पचास आ जाएगा। ठीक है, तो पचास आपके कौन से ऑप्शन में है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट प्रश्न की ओर आते हैं। चलिएगा, ये क्वेश्चन नंबर तीसरा है, इसको आपको सॉल्व करके बताना है। चलिए आंसर आपके सामने, ऑप्शन आपके सामने है, समय मिलता है आपका अब। चलिएगा, समय अब आपका समाप्त होने की कगार पे है। चलिएगा आप देखते हैं यहाँ पे, देखिए समझिएगा फिर आप आंसर कर पाएंगे बेहतर तरीके से। कहता है कि D O N R W के पांचों अक्षरों में से प्रत्येक अक्षर को एक बार प्रयोग करते हुए कोई अर्थपूर्ण शब्द बनाया जा सकता है। यानी इन पांचों अक्षरों को मैं इस तरीके से घुमा फिरा के कोई अक्षर आपको बताना है अर्थपूर्ण हो, तो उसका तीसरा अक्षर क्या होगा। यदि एक से अधिक शब्द बनना संभव हो तो आपका उत्तर भी होगा। ठीक है, अगर आपका उत्तर भी होगा, अगर आपका एक से अधिक हो, तथा यदि कोई भी शब्द बनना संभव नहीं है तो आपका उत्तर एल होगा। तो अब देखते हैं आपका क्या उत्तर बन के आएगा। देखिए देख लेते हैं क्या आपका इसमें दिया हुआ है। देखिए डी है, डी के बाद आपका यहाँ पे ओ, फिर एन, फिर आर डब्लू। तो अगर हम इसको अर्थपूर्ण बनाएं तो क्या बन के आएगा, ये बन के आ जाएगा डी, डी के बाद R O W N, drown बन के आ जाएगा। देखिए आपका क्या होगा, ड्राउन बन के आएगा। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा ओ। तो आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा पूछा गया है। देखिए यहाँ पे बोला है ना कि आपका यहीं पर लिखा है तीसरा शब्द ओ होना चाहिए। तो आपका तीसरा शब्द ओ है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, देखते हैं अब आपका समय शुरू होता है। अब चलिएगा समय अब समाप्त होता है, देखते हैं इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित आकृति में त्रिभुज यानी आपका ये कोण पूछा गया है, ठीक है, ये कोण आपका कितना है। तो आपने गिन लिया होगा, ऑप्शन भी आपने करेक्ट किया होगा। तो देखते हैं इसमें आपका कितना आंसर सही होता है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले देखेंगे कि जो अंदर का आपका बॉक्स दिया हुआ है इसको हम देखेंगे। देखिए ये इस तरह बना हुआ है, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से अगर देखा जाए तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी आठ इसमें त्रिभुज है। उसके बाद देखिए आठ के बाद ध्यान से देखिएगा, आठ के बाद नौ, फिर दस, ग्यारह, फिर आपका इधर बनेगा बारह, यानी बारह आपका इधर टोटल बनता है। अब देखिए आपका कहाँ पे बनेगा, बारह के बाद ये आपका जो टोटल दिया है बारह के बाद तेरह, फिर इस तरह बनेगा चौदह, फिर पंद्रह, फिर सोलह। अब सोलह यहाँ पे ये बन गया, तो उसके बाद देखिए सोलह के बाद ये आपका बड़ा वाला बन, सोलह के बाद ये आपका बड़ा वाला बनेगा सत्रह, ठीक है, फिर अट्ठारह, फिर आपका ये उन्नीस, फिर ये आपका बनेगा उन्नीस। तो आपका टोटल त्रिभुज उन्नीस है, ये समझिएगा, सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, इसको सॉल्व कीजिए। सिर्फ आपको 20 सेकंड मिलेगा क्योंकि ज़्यादा समय आपको देने की ज़रूरत नहीं है, आप बेहतर तरीके से इसको सॉल्व कर पाएंगे। देखिए सिंपल है, छह दूना के बारह, तीन के नौ और पाँच, पाँच चौके बीस, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, 20 सेकंड मिलेगा सिर्फ आपको, ओनली 20 सेकंड। चलिएगा देखते हैं आंसर क्या होगा इसका। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या होगा।
चलिए समय आपका समाप्त होता है, आपने आंसर इसको टिक किया होगा बहुत ही बेहतर तरीके से। इसमें क्या है, प्रत्येक प्रश्न में उस विकल्प को चुनिए जो अन्य तीनों विकल्प से भिन्न है। तो देखिए आपका अन्य सभी, देखिए इसमें आपका क्या पूछा गया है कि अन्य तीनों से भिन्न हो, तो इसमें आप आंसर क्या किए होंगे। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, 81 का यानी क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर देखिए सी हो जाएगा। अब यहाँ पे ये सवाल उठता है कि सी ही आंसर क्यों होगा। देखिए अगर देखा जाए तो आपको सभी भागों में बराबर बराबर इसमें बांटा गया है, समझ पा रहे होंगे सभी लोग। लेकिन यहाँ पे देखिए ये और ये तीनों साइज एक साइज है, लेकिन ये नीचे वाला जो है वो दोनों बड़ा हो जाता है। तो इस तरीके से तीनों आपका एक दूसरे से बराबर है, लेकिन आपका सी जो ऑप्शन है अलग है, तो आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। चलिएगा नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये प्रश्न आप आंसर करिएगा सभी लोग। चलिएगा 20 सेकंड मिलेगा आपको, समय समाप्त होता है। देखिए कथन बोलता है कि राष्ट्रीय कल्याण कोष की स्थापना 1982 में की गई थी और कारण आर कहता है कि इसकी स्थापना का उद्देश्य ऐसे खिलाड़ियों की सहायता करना है जो अब खेलों में सक्रिय नहीं रहे हैं और कठिनाई पूर्वक अपना जीवन गुजार रहे हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? देखिए राष्ट्रीय कल्याण कोष की स्थापना 1982 में की गई थी, सही है। इसकी स्थापना का उद्देश्य वैसे खिलाड़ियों की सहायता करना है जो अब खेलों में सक्रिय नहीं है, ठीक है। और 4 लाख रुपए या उसमें कम सालाना आय वाले खिलाड़ियों को यह वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। तो इस तरीके से देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाता है। ए और आर दोनों सही है, परंतु ए की सही व्याख्या आर है। समझ पा रहे होंगे सभी लोग। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, आंसर जल्दी से करिएगा। चलिएगा समय आपका समाप्त होता है। देखते हैं, कहता है कथन तारापुर परमाणु विद्युत गृह की, गृह गृह उन्नीस सौ उनहत्तर में चालू हो जाने से भारत विश्व के नाभिकीय ऊर्जा मानचित्र पर आ गया, ठीक है। अब कारण आर कहता है कि तारापुर परमाणु संयंत्र के अतिरिक्त अन्य सभी परमाणु संयंत्र कनाडा के डिजाइन पर आधारित है। तो देखिए आपका ऑप्शन क्या सही होता है। देखिए ए और आर दोनों सही है, यानी ए और आर दोनों आपका कथन सही है, लेकिन ए की सही व्याख्या आर है, यानी इससे आपका सही व्याख्या ए से आपका आर होता है। तो इस रिलेटेड अगर देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देखते हैं आपका आगे का प्रश्न कि यदि सांकेतिक भाषा में फेमस को ये लिखता लिखा जाता है, उसके बाद कि बुरियो को किस प्रकार से लिखा जाए। तो सभी लोग आंसर करेंगे, समय अब से आपका शुरुआत होता है। चलिएगा, कोशिश कीजिएगा जल्दी आंसर करने का, सिंपल है, आप सभी लोग और भी बेहतर आंसर कर पाएंगे। ठीक है, चलिएगा, बहुत से सभी ने आंसर यहाँ पे टिक किया होगा। देखिए फेमस को E B L P T T लिखा है, ठीक है, एक बार लिख लेते हैं ताकि आपको समझ में आ पाए। इसको क्या लिखा है, ई लिखा है। तो देखिए इसमें आपको minus plus minus plus minus plus किया है, तो अगर आप एफ का माइनस वन करेंगे तो आपका क्या आएगा, ई आएगा। उसके बाद ए का प्लस ए करेंगे, वन वन करेंगे तो आपका बी आ जाएगा। एम का माइनस वन करेंगे, ठीक है, तो एल आएगा। एल के बाद क्या आता है, एम आएगा। ओ के बाद वन प्लस करेंगे तो आपका आई जे के एल एम एन ओ पी, ठीक है। उसके बाद आपका यू माइनस करेंगे वन तो आपका टी आएगा। उसके बाद एस के बाद वन प्लस करेंगे तो आपका टी आएगा। तो minus plus minus plus minus plus, ठीक है, माइनस प्लस माइनस प्लस, तो इस तरीके से आपको आंसर बताना है। अब यहाँ पे इसका पूछा गया है, तो देखिए, ठीक है, अब देखिए माइनस बी का करेंगे वन तो ए आ जाएगा। अब देखिए यू का माइनस नहीं करना है, क्या करना है, प्लस करना है। तो अगर आप उसको प्लस करेंगे तो आएगा भी, आर का माइनस वन करेंगे तो क्या आएगा, क्यू आएगा। ई, ई का प्लस वन करेंगे तो एफ आएगा, और ए का माइनस वन करेंगे तो जेड आएगा। और क्या बोला गया है कि यू का माइनस सॉरी प्लस करेंगे तो आपका यू के बाद भी आता है। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट प्रश्न की ओर आते हैं। आंसर जल्दी करिएगा क्योंकि एक एक प्रश्न समझाते हुए चला जाएगा। अगर आपको आता है तो आप स्पीड से निकल जाइएगा, ठीक है। अगर जिसको नहीं आ रहा है वो थोड़ा सा समझते चलेंगे। चलिएगा, समय आपका समाप्त होता है। बोला है कि बड़े अक्षरों में एक शब्द दिया गया है, इसके बाद चार शब्द उत्तर के रूप में दिए गए। इन चारों शब्दों में सिर्फ एक शब्द ही उस, उस दिए गए शब्दों के अक्षरों से बन सकता है, उस शब्द को ज्ञात करें। अब इसमें आपको पूछा गया है कि वो कौन सा शब्द इससे बनेगा, तो 86 का है, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा, कैप्शन। कैप्शन ही आपका इसमें बनेगा, ठीक है। अगर आप मैच करेंगे, जैसे, जैसे देखिए ए, अगर ए को लेते हैं तो सी ओ आपका यहाँ मैच करता है, एम भी आपका मैच करता है, पी भी मैच करता है, ए भी मैच करता है, उसके बाद एन, एन भी मैच करता है। देखिए एन आपका यहाँ पे है, लेकिन वाई नहीं है। अगर आप इसमें वाई खोजेंगे तो आपको इसमें वाई नहीं मिलेगा, तो इसलिए आपका ए सी डी कुछ न कुछ आपको कमी मिलेगा। लेकिन आप डी सॉरी अगर आप बी खोजेंगे तो आपको सभी संख्या यानी जो आपका अक्षर है सभी आपको मिल जाएगा, इसलिए आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा, तो आपका यहीं पे 10 क्वेश्चन समाप्त हो गया होगा। अब आप बताइएगा कि 10 में से आप कितना प्रश्न सही कर पाएंगे। I hope आप सभी लोगों ने 10 में से 10 प्रश्न सही किए होंगे, ताकि आप सभी लोग को भी मज़ा आएगा होगा कि कितना आपको 10 में से 10 प्रश्न सही हुआ होगा, ठीक है। तो चलिए अब आप 7 बजे मिलिएगा। कितने बजे? 7 बजे आपको लूसेंट ऑब्जेक्टिव का 100 प्रश्न आएगा। कितना प्रश्न? 100 प्रश्न। उसको अगर आप करते हैं तो सोचिएगा कि आपका टॉपिक कंप्लीट होता चला जाएगा। तो चलिए 7 बजे मिलते हैं अब।